और आपको बता दे कि जम्मू कश्मीर में जन जीवन धीरे-धीरे सामाने हो रहा है। प्रशासन को इनकी सुरक्षा की जिम्मदारी का निर्देश दिया गया है। तक जो तबाम करमचारी हैं उन सब को कहा जा रहा है कि वो काम पर लोगते हो तो शासन से कहा गया है कि उनकी सिक्योरिटी सुने शित की जाए। तो तस्वीरे जम्मो और शीनगर की आपके सामने धीरे-धीरे यहां आहालात सामाने होते दिखाई दे रहे हैं। जम्मो कश्मीर जिसका की विशेश राज़े का दर्जार वापस ले लिया गया है नुचे 370 को हटा दिया गया इसके बाद से यहां पर कड़ी सुरक्षा जरूर है लेकिन अब सामाने हो रहे हैं हालात लोग घर से निकलने लगे हैं। जम्मो में स्कूल कॉलेजिस भी खुल गए हैं और कश्मीर में भी अब लोग घर से बाहर निकल रहे हैं। और किकनी दिनों से अफशी नगर में थी? हम लगवग 15-20 दिनों से. कोई दिक्कत आई या सुबह से सेक्शन 144 लगा या तो दिक्कत कोई नहीं आई। लेकिन हम खोदी बच्चों ने वहां से किया कि आप निकलो निकलो अभी तो हमें रहना था फंद्रा दारिक तक तो रहना था मैं। कैंसल करके दूसरी टिकट करें। कोई गाड़ी बाड़ी मिलने में अभी आप या ताल टैक्सी बूक किये थी नहीं आई। अब ये गए देखने को कहीं मिलेगी कुछ तो अभी हम सुबह हमें तो तीम बज़े की वलायट है लेकिन हम सुबह निकली थी इसलिए क्या मुझे कर लिया तो कहा से हैं। आट बज़े और सामान खुद यहां लेके आई। तो कुछ चीजे ऐसी हैं क्यूंकि शिनगर के आसपास के आलाकों में खास तो पर जबात कर रहे हैं तो जात तक तूरिस निकल रहे हैं और इनका मकसद है कि लगातार खास तक पहले एरपोर्ट पर बहुँच जा और इनको फ्राइड कांसल ना करने पड़े। तो कुछ टूरिस जो वहाँ पर थे और धारा 24 लगाये जाने के बाद वहीं पर रुकने को मजबूर हो गए थे वो आप निकलने लगे हैं और ट्रांसपोर्ट के वो जरी ढूंड रहे हैं वापस आने के लिए आपने सेलानी की बात भी सुनी हाला कि उनका यह कहना था कि लोगो चौर दिन यहां रुकना चाहते थे तो यह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं शीनगर की भी और जमू की भी शीनगर जो कि क्योंकि इस वक्त गर्मियों का मौसम है मौनसून आई हुए हैं और ऐसे में कई सेलानी यहां पहुशते हैं घूमने के लिए हाला कि आप अपकर भी बाइव हैं और नहां शीनगर की बित रहे हैं जो आपको दूमने को चाहते हैं रहे हैं बहे हैं और जग सेलानी के टाहते हैं तो दूम हैं मौन आपको दो कि हम आपकोग